आम आदमी का यही नारा, इंसान का इंसान से हो भाई चारा, यही पैगाम हमारा, यही पैगाम हमारा गाजी पुर्जिला, वीरों, शहीदों, साहित्तिकारों, फिल्मी सितारों एवं एतिहासी धरोहुरों के लिए विशुविख्यात है यहाँ पर युद्भ्यूमी के साथ साथ खेल के मैदान में भी अनेकों खिलाडी युद्धाओं ने जनम लिया इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए खेलों की दुनिया में जनपत गाजी पुर के साथ उत्तरप्रदेश का भी नाम रोशन कर सब को आश्चेर चकित कर दिया है एक पाच्वी क्लास के ग्यारा वर्सी ये बच्चे ने जिसका नाम अफजल है उसने अपने खेल के स्केटिंग रोल के जरीए लोहा मनवाने का काम किया है कहावत है कि पूत के पाउं पालने में ही दिख जाते हैं प्रतिभा किसी उम्र की मोहताज नहीं होती इसको सच साबित किया है कस्बा दिलदार नगर वाड नमबर एक के निवासे अफजल अली खान जिसके उम्र 11 साल है लखनाओ के एक इंग्लिस मीडियम स्कूल में पढ़ाई के साथ साथ सकेटिंग रोल बॉल खेलते हुए अफजल ने पिछले कुछ साल से राजस्तर पर उत्रपरदेश के कई जिलों में मेरट मुरादाबाद लखनाओ समित राज के बाहर आसाम में गुहाटी के भोगेश मिश्वरी फुका नानी इंदोर स्टेडियम में चल रहे मिनी नेशनल स्केटिंग रोल बॉल चेम्पेंशिप में उतरपरदेश की तरफ से खेलते हुए अपने हुनस से कुछल खिलाडी होने का परिशे दिया अफजल ने स्केटिंग गोल बॉल चेम्पेंशिप में कई राजियों से आए खिलाडियों के दाथ खटे करते हुए 14 गोल मार कर बेस्ट प्लेयर घोशित होकर सिल्वर मेडल हासिल कर अपने जनपत और राज्जी का नाम रोशन किया अपने घर दिलदार नगर पहुचे अफजल अलि का जोऱदा स्वागत हुआ वह चेतर वासियों में हर का माहौल देखने को मिला परिजनो यह नगर वासियों ने गर्म जोसी से अफजल का स्वागत किया साथ ही छेत्र की मशहूर दिंदार म्यूजियम दिंदार लाइबरेरी में लाइबरेरी के संड़क शक रिटायर टीचर मुहम्मद करीब रजा खान एम शायल जुबेर खान दिलदार नगरी ने संयुक तुरूप से फूल मालाओं से इस होनहार बच्चे का स्वागत किया पुछे जाने पर अफजल ने बताया कि लगभग तीन साल से प्रैक्टिस कर इस खेल में ख़दम रखकर काम्याबी हसल करना मेरे माता पिता और गुरिजनों का अहम योगदान रहा है कई प्रुसकारों में मेडल ट्राफिस सेटिफिकेट आदिप प्राप्त करना उद्देश्य तो है ही मेरा ओलमपिक पदक जीत कर आपने भारत देश का नाम अंतर राश्टी फलक पर रोशन करना चाहता हूँ दिंदार म्यूजियम दिंदार लाइबरेरी के क्यूरेटर कुमर मुहम्मद नसीम रजा खान ने बताते हुए कहा कि अफजल की सफलता ने जनपत गाजेपुर में सकेटिंग रोल बाल खेल से नई युक की शुरुआत कर दी है शायद मेरी जानकारी के अनुसार जिले में इस तरह के खेल कभी नहीं खेले जाते थे इसे यहां अस्थापित करना चाहिए पूर ग्राम परधान असलम खान वा वालिद भी खुशी का इज़ार करते हुए उत्तरपरदेशियों के अंदर सरकार से अन्रोथ किया कि हमारे जन्पत गाजिपुर जिले में एक स्केटिंग रोल बॉल सेंटर खोलने पर विशार सरकार को करना चाहिए ताकि यहां पर विच्छुक प्रतिभागियों को उभारा जा सके जिससे जन्पत के साथ साथ भारत देश का नाम भी दुनिया भर में रोशन हो सके अपना नाम बताईए मेरा नाम अबजा लाली खान है मेरे पापा का नाम इवादो रामान खान है मेरे गाउं का नाम दिल्दार नगल है जिला का नाम गाजिपुर आप कहां पढ़ते हैं मैं लग्नाओ में पढ़ता हूं किस क्लास में मैं फिफ्ट में पढ़ता हूं किस स आणी है एक च्खी नों और च्पीक लट आपकर आप थो जो किस तरीकलत बहुत का इस सपना है मैंने बहुत अच्छे स्खेला, मैंने 14 बोल मारा और हम लोपी टीम को सिल्लो नेड़े मिला और एक ट्रॉफी मेरे आगे आगे आपका क्या इरादा है खेलने का? मेरा आगे यह इरादा है कि मैं ओलनपिक्स खेलो और अपने उत्तर प्रदेश का नाम राशन करो और अपने जिल्ला का नाम राशन करो अप कहा कहा तक खेला है आपने? मैंने श्वूल की अपने तरब से बस डिष्धी खेला और जो मेरे कौच है नही साथ को बाहर हिला था जुद को एंफा जो बाहरा पो hosts कि खेल चुका हूँ तो आप आप में खेल एका आप को हासिश में मैंने आसाने खेला, मैंने 14 गुल मारे और हम लोको सिल्वा मड़ला और क्या क्या मिला? और हम लोको कप मिला बहुत अच्छा महसूस करते हैं और मैं यही चाहूंगा कि अपने देश के लिए हमारे बच्छा बहुत अच्छा खेले और हर माबाप का गर्व यही होता है दुस्री चीजित है कि मैं अपने पढ़ानमांवंत्री जी से चाहूंगा, रिक्वेच्ट करूंगा, उजारिस करूंगा कि हमारे जीला में जीला गाजीपूर में यह खेल नहीं है और अपने उतर प्रते सरकार से पहने चानुगा कि ये जीला गाजीपुर में ये स्केटिंग रोल बालते हैं मरून का अभाईर ये रोंगा मेरा नाम मौमाद अस्ताम राजा कामार मैं दिल्दार नगर ग्राम सभा का तुब राम पर्धान हूँ और मुझे आद बहुत खुशी है कि मेरा बतिजा मेरे गाओं का बच्चा जो है वो नेशनल्ट खेल करके आया है इसका मैं बहुत गर्व महसूस कर रहा हूँ और मैं अपमें उप्तरप्रदेश के चीप मैनिस्टर साब से और देश के परण मंतिजी से ये चाहूँगा कि गाजी पूर जिले में इस तरह का एक इंस्टूर्ट खुले जो हमारे जिले के बच्चे देश में नाम पहला करें